दोस्तों, व्यवसाय तो काफ़ी लोग करते हैं लेकिन उसमें सफलता कम लोगों को मिलती है। इसका कारण ये होता है कि हर आदमी के पास अपना स्किल होता है, करने का एक ट्रिक होता है और वो ट्रिक सबके पास नहीं होता है, जिसके कारण असफल होना पड़ता है। तो बकरी पालन में भी कुछ ऐसी ही बात है, बकरी पालन में भी ट्रिक है। जो लोग जानते हैं वो टिक जाते हैं और जो लोग नहीं जानते हैं वो असफल हो जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशुतोष और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो बकरी पालन से संबंधित रहने वाली है और आज बकरी पालन में जो ट्रिक है उसी को जानने के लिए हम पहुंच गए हैं एक अनुभवी बकरी पालक के पास, जिनके पास लगभग बीस वर्षों से भी ज्यादा का अनुभव है। तो आज हम जानेंगे कि बकरी पालन का उनके पास क्या ट्रिक है और जो हमारे ऐसे भाई जो आने वाले समय में बकरी पालन करना चाहते हैं तो उनको कैसे इस ट्रिक से फायदा हो सकता है। तमाम जानकारी आज बकरी पालन के ऊपर हम लेने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो में हम जो चीज़ों को कवर करेंगे उसमें ये होगा कि बकरी पालन कैसे करें। बहुत सारे लोग जो है गूगल में अगर आप सर्च करेंगे तो सबसे पहला जो कीवर्ड आता है बकरी पालन कैसे करें। तो आज जितने भी लोग हैं सबका संदेह जो है वो दूर होने वाला है, डाउट दूर होने वाला है। तो बकरी पालन कैसे करें वो आपको जानकारी मिलेगी, कब करें और साथ में बकरी पालन से कैसे कमाई करें, ये तमाम जानकारी आपको आगे वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आखिरी तक देखिएगा। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है आशुतोष जी।
कि जैसे आपके पास तो लगभग बीस वर्षों से भी ज्यादा का अनुभव है, तो बहुत सारे लोग जो हैं अभी बकरी पालन में आ रहे हैं लेकिन उतना सफलता लोगों को नहीं मिल पा रहा है। तो सबसे पहले आप ये बताइए कि क्या ट्रिक है बकरी पालन में। आपके पास एक अच्छा अनुभव है और आप इस बात को कहते भी हैं, तो बकरी पालन का क्या आपके पास ट्रिक है, हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए आशुतोष जी, बकरी पालन, यह बकरी पालन परंपरागत मतलब शुरू से ही होते आ रहा है, लेकिन आज के समय में बकरी पालन बकरी पालन नहीं रहा, उसको व्यावसायिक बकरी पालन की आवश्यकता हो गई है, बन गई है वो।
जी, बकरी पालन, जी जी जी,
तो व्यावसायिक बकरी पालन करने के लिए किन किन बातों को ध्यान में रखना है, यह जानकारी हमारे युवा किसान साथियों को होना चाहिए।
बिल्कुल,
यदि वह किसी चैनल को देख करके, गूगल पर देख करके, समझ करके या लोगों से मिलजुल करके इस काम को शुरू किए हैं तो वह निश्चित ही इस काम में वो फंस जाएंगे। उसमें पचानवे परसेंट किसान जो है उनको लॉस लग जाएगा, तो उनसे बचने की आवश्यकता है।
जी बिल्कुल,
व्यावसायिक बकरी पालन करने के लिए उसका एक अनुभवी व्यक्ति या जो भी ट्रेनर हो, जिनके यहाँ से भी, जो वहाँ जहाँ नज़दीक हो, उनके यहाँ जाएं, तकनीकी जो विशेषज्ञ हों इससे उनसे बात करें, समझदारी लें। व्यावसायिक बकरी पालन करने का मतलब होता है कि आप जैसे ही ब्रीडिंग फार्म जब शुरू करते हैं तो आपको ट्रेडिंग करने का अनुभव भी होना चाहिए, अन्यथा आप उत्पादन कर लेंगे, बेचेंगे कहाँ।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
तो पहला दिन से जैसे ही जब व्यावसायिक बकरी पालन का जब ट्रिक जुड़ता है तो जिस दिन से आप बकरी पालन शुरू किए आपका व्यवसाय उस दिन से शुरू हो गया।
शुरू हो गया, बिल्कुल।
तो बकरी पालन के साथ साथ व्यवसाय भी आपको करते रहना होगा, तभी जाकर आप सफलता प्राप्त करेंगे। अन्यथा जो व्यक्ति सिर्फ पालन करने के लिए सोचे हैं वह तो उनकी नैया डूबेगी ही डूबेगी, इसमें कोई रोक नहीं सकता है उनको। उनसे निकलने के लिए जो कुछ तथ्य है, जो कुछ बातें हैं, उनको ध्यान में रख करके वो करेंगे तो निश्चित ही उनको अच्छा खासा मुनाफा होगा और वो सफल बनेंगे और भी लोगों को प्रेरित करेंगे। अन्यथा यह धंधा बदनाम हो जाएगा, इसलिए इससे बचने की आवश्यकता है।
बिल्कुल।
उसके लिए किसान बंधु उसकी समझदारी से समझ करके जो भी है व्यवसाय बकरी पालन का विधि पहलू, उसको आप जानकारी लेकर के आप करेंगे तो नुकसान नहीं होगा। इसकी जानकारी के लिए मैं आपको बता देता हूं कि बकरी कब लाएं, किस नस्ल का लाएं, कितने संख्या में लाएं, उसका उत्पादन कब लें, कब न लें, इन सारी चीज़ों के उनको जानकारी रखना होगा। अब जैसे ही हमने उत्पादन लिया, इसकी मार्केटिंग कब करें। यदि हमारे पास कोई किसान, कोई व्यक्ति हमसे संपर्क करते हो कि हमें बकरी चाहिए, आप अपनी बकरी में से मुझे पांच बकरी दे दीजिए, मेरे पास बीस बकरी है, कोई किसान पांच बकरी मांगे तो हम उनको मना न करें, ठीक है भाई आप ले जाइए। इस तरह से करने से क्या होगा कि उनकी कस्टमर संख्या बढ़ जाएगी। अब कुछ किसान कहते हैं नहीं मैं बकरी लाया हूँ, इसका बच्चा उत्पादन करेंगे तब बेचेंगे। तो जैसे ही ऐसा मैसेज आप अगले को देंगे तो आपका व्यवसाय उस दिन से दूसरे वे में चला जाएगा, आपका वो निगेटिव वहाँ से थॉट आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आपका आमदनी पर ब्रेक लग जाएगा।
बिल्कुल। हम्म,
जब किसान अपने में से यदि वह बांटना शुरू करेंगे, बेचना शुरू करेंगे और उनको पता है कि मुझे कहाँ से लाना है, कहाँ मिलता है, तो हम बेच दिया, मुझे कुछ मुनाफा हो गया, मैं फिर ले आया।
बिल्कुल,
तो इस विधि को, इसको ट्रेडिंग और ब्रीडिंग यानी कि व्यवसाय और पालन, व्यवसायिक बकरी पालन तभी संभव होगा, व्यवसाय भी होगा और बकरी पालन भी होगा, तब आप जाकर के सफल होंगे।
दोनों साथ साथ। जी।
अन्यथा सिर्फ आप बकरी पालन करेंगे तो बिल्कुल ही पचानवे परसेंट मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, वैसे जो धनाढ्य लोग हैं जिनको दौलत की कमी नहीं है, वो भले अपने धनों को लुटाते जाएं लुटाते जाएं लगाते जाएं, तो वो कोई मुनाफा, वो कोई कार्य करने का तरीका नहीं हुआ। मैं उनसे वंचित रहना रखना चाहता हूं कि आप ऐसा न करके उसे तो आप खराब कर रहे हैं, इस व्यवसाय को खराब कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
किसी को आप संदेश भी देंगे, बताएंगे भी तो कहेंगे भाई हम इसको दस लाख लगाए, अब बिक रहा मेरा दो लाख का, तो ये करने से तो कोई फायदा है नहीं।
जी
आप ऐसे ही किसी चैरिटी को आठ लाख रुपया दान देते तो आपका ज़्यादा नाम हो जाता, लेकिन इस व्यवसाय में डुबाने से मतलब नहीं अच्छा है। आप इसको एक अच्छे तरीके से करें, जानकारी लेकर के आप दो लाख लगाएं, चार कमाएं, छः कमाएं, अच्छी बात है।
जी,
तब जाकर के लोगों को इसमें इसका सकारात्मक संदेश जाएगा और तभी जाकर के इस व्यवसाय को लोग करना चाहेंगे, अन्यथा फार्म खुलते रहेंगे और बंद होते रहेंगे।
बंद होते रहेंगे। तो दोस्तों ये है बकरी पालन में ट्रिक। काफी बारीकी से चीजों को सर ने साफ साफ बताया कि ब्रीडिंग के साथ आपको ट्रेडिंग भी करना पड़ेगा। कहने का मतलब कि अगर बकरी पालन आप कर रहे हैं और जो बच्चे आ रहे हैं तो आप उसको सेल आउट कीजिए, ताकि जो पैसा आएगा तो आपको भी अंदर से जो है आपका मनोबल बढ़ेगा, जो को और आप सकारात्मक रूप में आगे बढ़ाते चले जाएंगे। अब बात आता है सर कि जैसे बकरी पालन अगर करें तो कैसे करें। ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि जो भी भाई अभी हाल फिलहाल में बकरी पालन शुरू किए हैं तो उनकी सहूलियत के लिए भी पूछ रहा हूं, साथ ही हमारे वैसे भाई जो आने वाले समय में बकरी पालन करना चाहते हैं तो बकरी पालन कैसे करें, इसकी आप जानकारी विस्तार से दीजिए,
जी, बकरी पालन व्यवसाय करने के लिए आप सर्वप्रथम जिस भी स्थान पर आप कर रहे हो तो वहाँ पर आप अपने बाजार में देखिए कि किस चीज़ का अधिक डिमांड है। जिसका अत्यधिक मांग है आप उसको पकड़ेंगे, उस नस्ल को आप ब्रीडिंग कराएंगे तो आप हंड्रेड प्रतिशत मुनाफे में जाएंगे, बेचने की समस्या नहीं होगी।
क्योंकि बेचने की कोई समस्या नहीं रहेगी।
वहां पर उसके विपरीत कार्य को आप करेंगे तो आपका परिणाम भी उसी हिसाब से निकल कर आएगा।
बिल्कुल
तो किसान बंधु, जब भी आप काम को शुरू करें तो अपना क्षेत्र के बाजार को देख करके और अपने बकरी फार्म में जब आपके पास अनुभव की कमी है तो थोड़ा सा अनुभव प्राप्त करने के लिए ज़्यादा नहीं दस पंद्रह बीस बकरियों से आप शुरुआत करें। उसके बाद जैसे ही थोड़ी अनुभव दो चार दस दो चार महीने में आपको अनुभव थोड़ी और बढ़ जाएगी तो आप इसको बढ़ा लीजिए।
जी।
बढ़ाने के बाद एक साथ यदि आप चाहेंगे कि हम पचास बकरी सौ बकरी के साथ शुरुआत करेंगे तो यह सोच आपका उतना सही हम लोग के नज़रिए से नहीं है, एक एक्सपर्ट के नज़रिए से।
जी।
उसके लिए आप तब आप शुरुआत कर सकते हैं जब आप पूर्ण रूपेण जानकार इसका हो चुके हैं।
हो चुका
जब आपके पास अनुभव हो जाए, दो साल तीन साल चार साल का अनुभव हो जाएगा, तब आप सौ के जगह दो सौ भी बकरी लेकर के मार्केट में उतरेंगे तो आप उसको भंजा सकते हैं।
जी।
जब तक के आपका अनुभव नहीं आएगा तब तक के आपको थोड़ा संख्या में रखना आपके लिए ज़्यादा हितकर होगा। और जैसे ही आपका अनुभव बढ़ेगा, बकरी ऑटोमेटिक पंद्रह बकरी आपके डेढ़ सौ में कब पहुंच जाएगी, आपका अनुभव आते आते डेढ़ सौ पहुंच जाएगी। तो आप देखिए दोनों संग संग चलेगा।
जी जी।
अब तालमेल दोनों को संग लेकर चलने का है। अब किसान यहाँ पर क्या करते हैं कि कुछ करते हैं कि हमको सौ बकरी चाहिए, पचास बकरी चाहिए, ले आइए। अनुभव आपका कम है, संख्या बकरी का ज़्यादा है, तो पता चला बकरी आप पर हावी हो जाएगी, आप तो धराशायी हो जाएंगे। लेकिन इसी को यदि आप तालमेल बना लीजिएगा कि भाई हमने दस ही पंद्रह लिया है, अनुभव भी कम रहेगा, तो हमारा अनुभव जैसे जैसे बढ़ रहा है तो वैसे वैसे बकरी बढ़ रही है, दोनों साथ समान रूप से बढ़ेगी तो कभी नुकसान जा सकता है क्या?
जी, संख्या भी कम रहेगा, अनुभव भी आपके पास कम रहेगा। बिल्कुल नहीं।
ये तो सबसे आसान ट्रिक है, किसान को इसको समझ लेना होगा। इसको आप समझ कर करेंगे तो बकरी पालन में कभी नुकसान नहीं आएगा। यह एक ऐसा व्यवसाय है, मैं पहले भी बताया हूँ, बकरी पालन एक ऐसा व्यवसाय है कि देखिए बकरी मजबूरी में लोग बेचने जाते हैं, अन्यथा बकरी घर पर ही बिक जाती है।
हम्म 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 बिल्कुल।
बकरी को बेचने के लिए बाजार जाने की आवश्यकता नहीं है, बाजार बकरी के पास आता है, बस आप समय का इंतजार करें। तो इससे बेहतर और कोई रोजगार है नहीं। कोई गांव शहर से दूर कहीं पर भी आप बकरी लेकर के दस बकरी लेकर आप बैठ जाएं और उसको खाना पीना तरीके से आप ढंग से खिलाएं, उसकी परवरिश करें और देख लीजिए आपका एक से डेढ़ साल के अंदर अंदर बहुत सारे लोग जान जाएंगे, बहुत सारे लोग आपके पास दूर दूर से आएंगे, गाड़ी लेकर आएंगे, बकरी बकरा चाहिए उनको, बकरी चाहिए उनको।
आएंगे लेने के लिए, बिल्कुल
तो आवश्यकताएं बहुत अनंत है और इसका डिमांड बहुत ज़्यादा है, गैप इसमें बहुत ज़्यादा है।
बिल्कुल
आप इस व्यवसाय को, ये इतना बढ़िया व्यवसाय है, लेकिन लोग जानकारी न रख करके इस काम को शुरू करते हैं तो आज सौ में से नब्बे फार्म बंद होने की कगार पर चली जाती है। तो मेरे किसान भाई बंधु से मैं हमेशा कहूँगा कि आप जानकारी, सटीक जानकारी, जानकारी ही नहीं सटीक जानकारी आप रखिए, कितनी संख्या में रखना है, कब रखना है, किस नस्ल का रखना है और कब उससे उत्पादन लेना है, इसकी भी जानकारी रखना हो।
बिल्कुल
इनका आप जैसे ही रखेंगे और उसके साथ साथ इसका मार्केटिंग का अनुभव भी आपको रखना होगा कि बाजार में हमारे किस चीज़ का डिमांड अधिक है, आने वाले समय मुझे क्या मांग है, हम उन चीज़ों को तैयार कर दें, तब जाकर के आपका यह व्यवसाय दौड़ चलेगा, चलेगा नहीं दौड़ चलेगा, दौड़ चलेगा।
जी।
फिर आपको किसी और चीज़ सोचने की आवश्यकता फिर नहीं रह जाएगी।
सर एक चीज़ और इसमें ये बता दीजिए कि अगर जैसे बकरी पालन अगर करें तो कब करें, और लगभग अगर आप जैसे अन, अपने अनुभव के आधार पे ए, आपसे अगर पूछा जाए तो कितनी संख्या लमसम उनके पास होनी चाहिए, इसके बारे में बताइए।
देखिए, शुरुआती साल के सभी मौसम में वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है व्यवस्था, क्योंकि ऐसा नहीं कि बरसात के मौसम में हम शुरू नहीं करना चाहें, बरसात में दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, दस दिन पंद्रह दिन एक महीना पीक आवर होता है, आप उस दिन उतने उतने समय तक रुक जाएं, उसके बाद आप इसको शुरुआत करें। संख्या बहुत जरूरी है, दस से लेकर पच्चीस के अंदर मिनिमम दस है, मैक्सिमम पच्चीस है, इससे अधिक नहीं जाने का है। आप इतने ही से शुरुआत करिए। दूसरी बात रह गया कि हमारे इस क्षेत्र में जिस नस्ल का अधिक डिमांड हो उस नस्ल का करें।
उसका पालन कीजिए।
यदि हमारे पास सिरोही बारबरी का हमारा बाजार में अधिक डिमांड है तो उसका हम करेंगे, ब्लैक बंगाल का अधिक डिमांड है तो हम उसका करेंगे।
जी जी
तो देखिए, व्यक्ति बकरी पालन का कार्य आप अपने लिए कर करते हैं तो आप कोई भी नस्ल लेकर के आइए कर लीजिए, लेकिन जब बाजार के लिए करना हो, समाज के लिए करना हो, तो जिसका अधिक मांग होगा उसको करेंगे तब मुनाफा आएगा। उसके विपरीत जाएंगे तो आप तो पहले ही नुकसान उठा लिए। तो इसमें समझने और समझाने की कहाँ जरूरत है आशुतोष जी, क्योंकि जहाँ हमारा बाजार जिसका मांग रहा है हम उसको पाल नहीं रहे हैं, हम दूसरे चीज को पाल रहे हैं, तो हम अपना शौक पूरा कर रहे हैं।
जी,
वह व्यवसाय नहीं कर रहे, वो तो बकरी पालन एक शौक हो गया।
बिल्कुल
आप शौक कर रहे हैं, बकरी पालन का व्यवसाय कहाँ कर रहे हैं? और धंधा जब चौप नुकसान होता है तो आप इस धंधे को बदनाम कर रहे हैं। तो ऐसा न करें, आप इसको जानकारी लें फिर काम करें। तो किसान बंधु उनका जब उनके पास अनुभव आ जाएगा तो फिर वो किसी और नस्ल को ला करके बेच सकते हैं। जब उनके पास इतनी क्षमता आ जाए, योग्यता बन जाए, तो आप कोई भी नस्ल को बेच सकते हैं, क्योंकि आपका बाजार तब तक बड़ा हो जाएगा।
जी,
लेकिन शुरुआत में बड़ा बनने के लिए आपको जो सही रास्ता है, जो सकारात्मक पथ है, उसी पथ पर चलना होगा, उसी का चयन करना होगा, तब जाकर आप उसको इस व्यवसाय में आप लाभान्वित होंगे, अन्यथा इसके लिए सोचना भी मुश्किल होगा।
उसी का चयन करना होगा। जी। तो दोस्तों यहाँ कुछ पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट सर बताए कि एक तो कि जिस जितना डिमांड है उतना सप्लाई नहीं है, और दूसरी बात कि अगर बकरी पालन कर रहे हैं तो जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा डिमांड है उसको आपको पालन करना है, यानी समाज में जिसका सबसे ज़्यादा डिमांड है उसके अनुसार आपको पालन करना है, न कि अपने शौक के अनुसार। अब सर मेरा सवाल ये आता है कि जैसे बकरी पालन कर लिए तो कमाई उससे कैसे करें, इसके बारे में विस्तार से बताइए।
व्यावसायिक बकरी पालन में शुरुआत शुरुआत में मैंने बताया कि व्यावसायिक बकरी पालन में जिस दिन आप बकरी का व्यवसाय बकरी पालन शुरू किए हैं, व्यवसाय शब्द उसी दिन से आप जोड़िए। आप पालन करेंगे, एक देखेंगे कि एक महीना डेढ़ महीना के अंदर अंदर यदि आपकी बकरियां सही सलामत पल रही है, अच्छी से परवरिश कर रहे हैं आप उसको, पंद्रह है, दस है, पंद्रह है, तो लोगों के नज़रों में वह चीज़ दिखेगा। और जैसे ही दिखेगा तो बहुत सारे लोग हैं कि आपकी बकरी को लेना पसंद करेंगे कि मुझे आप अपनी बकरी मुझे बेचो। बहुत सारे किसान इन छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज कर देते हैं। यह छोटी बातें नहीं है, इससे बहुत बड़ा सकारात्मक चीज़ निकल कर आया है।
अब हमसे एक किसान ने दो बकरी लिया, मैंने उसको बेच दिया। अब क्या हुआ कि वह जा कर के पूरे समाज में मैसेज दे दिया कि वो वहाँ तो जाओ बकरी मिल जाएगी, अच्छी अच्छी बकरी मिल जाएगी। तो उसने दो आदमी को बोला, दो आदमी ने दस आदमी को बोला, दस आदमी ने सौ को बोला, और सौ फिर कितने के बोलेंगे, फिर आप उनको रोक नहीं है। हो सकता है कि हजार लोगों के कान में पहुंचे, उससे पांच ही लोग आपके पास आएंगे खरीदने के लिए, तो आपका पांच आदमी का सेल बढ़ा ना। तो इस तरह से हर महीने यदि इतना बढ़ता जाता है और आपको पता है कि मुझे बकरियां कहाँ से लानी है, आप बकरी ले आए, हर व्यक्ति उस जगह को नहीं देख पाता है, तो जो आपके नज़दीक का व्यक्ति है वह कम संख्या में चाहिए, वो इतनी दूर नहीं आ सकता है, वो आप ही के यहाँ से आएगा। आप उनको सेल करते जाएं, आप अपनी बातों को सेल करें, अपनी बकरियों को सेल करें, अपने व्यवसाय के सारे प्रोडक्ट को आप सेल करें, यह आपका व्यवसाय बन जाएगा। धीरे धीरे आपको इसमें मन लगता जाएगा, कुछ आमदनी भी बढ़ती जाएगी। जैसे जैसे आपका समय बीतेगा, अनुभव बढ़ेगा, आपकी आमदनी भी बढ़ने लगेगी, आपकी बकरियों की संख्या भी बढ़ने लगेगी, आपका बाजार बड़ा हो जाएगा। तब आपको फिर कुछ दूसरा सोचने का जरूरत नहीं, फिर आपको बड़े बड़े सप्लाई का भी डिमांड आना शुरू हो जाएगा, आने लगेगा।
आने लगेगा।
फिर आप देते रहिए, जितनी आपके पास क्षमता है आप उतनी निकाल करके दीजिए। यह जरूरी नहीं है कि हम उत्पादन करके ही दे पाएंगे। हमारे जैसे और भी बहुत सारे किसान बंधु जो पाँच दस पच्चीस पचास की संख्या में बकरी पालन कर रहे हैं, जिनको मार्केट का सोर्स नहीं है, उनसे हमने संपर्क बनाया, उनका जो प्रोडक्ट है वो हम ले लिए, बाजार से थोड़ी ऊंची कीमत उनको दी, हम ले लिए, उसको एक सही कीमत पर एक सही किसान को हमने दे दिया। तो यह एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग भी बन जाता है। तो इसी तरह से व्यवसाय का यह सिलसिला चलता है। किसान अकेला सोच ले कि हम पालन करके दो हज़ार या एक हज़ार बकरी का बच्चा पैदा करके हम सप्लाई कर सकते हैं, यह सोचना बिल्कुल छोड़ दें। इसको आप समाज के साथ में मिलकर चलें, तब यह लक्ष्य को पाना संभव होगा। खुद को लेकर चलेंगे तो यह असंभव है।
सर मेरा आखिरी सवाल है कि जैसे अभी बकरी पालन अगर कोई करते हैं ब्लैक बंगाल से तो बरसात में उनको कोई दिक्कत नहीं आती है, लेकिन जो अगर दूसरे ब्रीड से करते हैं और अगर बिहार के परिवेश में अगर वो हैं तो उनको थोड़ी समस्या आ जाती है। तो उन सभी के सहूलियत के लिए सवाल मैं पूछ रहा हूँ कि बकरा चूंकि अभी बरसात का मौसम शुरू होने वाला है तो बरसात में किन चीज़ों का ध्यान उनको रखना चाहिए?
देखिए, बरसात में सबसे बहुत चीज़ें होती है सूखे स्थान की। आप सूखे स्थान का व्यवस्था रखेंगे, बकरियों को जहाँ पर आप रखते हैं वहाँ पर तख्त वगैरह लगा दें ताकि उस पर चढ़कर बैठे, नमी से उनको दूर रखें। साफ और स्वच्छ चारा पानी की आवश्यकता है। साफ और स्वच्छ चारा पानी देंगे और बकरियों को बरसात शुरू होने से पहले जो जो वैक्सीन की जो रूटीन है, आप रूटीन वे में उसको वैक्सीनेशन करके रखे हैं तो निश्चिंत रहें। बकरियों में कभी हल्का फुल्का भींग भी जाएगी तो सर्दी खांसी छोड़कर कुछ और अधिक नहीं होने वाला है। लेकिन अपने जानवरों को आप वैक्सीनेशन का पूरा रूटीन मेंटेन करते हैं, वह किसान के लिए कोई दिक्कत की संभावना नहीं है। जो किसान इससे वंचित रह चुके हैं उनको मैं यह आग्रह करूंगा कि आप तत्काल अपने बकरियों को वैक्सीनेशन करा लें, जल्द से जल्द करा लें, ताकि उसका जो इम्यूनिटी पावर है वो बढ़ने बढ़ना शुरू हो जाए, बरसात में बरसाती रोगों से उनको बचाव हो सके। यदि किसी कारणवश हो जाता है तो उसके लिए वो तैयार भी रहें, एक किसी पशु नज़दीक नज़दीक के जो पशु चिकित्सक हैं उनके संपर्क में रहें, और जैसे ही किसी में बीमार का लक्षण महसूस हो, पता चले, जितना शीघ्र हो यथाशीघ्र उसकी समुचित उपचार करने की आवश्यकता है। वह किसी पशु चिकित्सक के सलाह में आप कर सकते हैं। यदि आप जानकार हैं तो आप भी कर सकते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समय देने के लिए और जानकारी देने के लिए।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी।
तो ये हैं विपिन सर, और सर के पास एक अच्छा अनुभव है। जो भी भाई अगर बकरी पालन से संबंधित कुछ जानकारी चाहते हैं या सर से मिलना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, तो आपकी सहूलियत के लिए मैंने सर का नंबर दे दिया है। आप बात करके बकरी पालन से संबंधित तमाम आपके मन में जितने भी डाउट हैं उसको आप दूर कर सकते हैं। अगर नियर बाई एरिया में है तो आकर सर से मिल भी सकते हैं। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.